अब बाद जलंस्की के counter attack की जलंस्की ने समले की तारीख तै कर ली है लेकिन अब उन्होंने code word में बात करने का order जारी कर दिया है ताकि पुतिन को इस counter attack के बारे में जरा भी भनक ना लगे हाला कि जलंस्की के एक वीडियो ने यूक्रेन का पूरा प्लान लिख कर दिया है जेलिंस्की ने अपनी फॉज को चुप रहने के लिए कहा है अब बहुत खामूश रहना है ऐसा तोप के गोले दागने वालों को कहा गया है आवाज नहीं करनी है यूक्रेन के स्नाइपर्स को बहुत चुप चाप हमले के लिए कहा गया है बक्तरबंद फोर्स को मेसेज है साइलेंट अटैक का वक्त आ गया है चुक कर हमला करने वाले स्नाइपर कमांडो भी सर्प्राइज देने को तयार है रूस और यूक्रेन के मोर्चे पर निगरानी करने वाले सैनिकों या फिर रूस की बक्तरबंद गाड़ियों पर हमले करने वाले कमांडों और फिर उन्तालिस सेकंड के इस वीडियो में आखर में दिखाया जाता है दो एफ सिक्स्टीन फाइटर जेट ताकि पुतिन के दिल में इस लड़ाकों इमान का खौफ बैठ जाए वाओर जवाओर जापर जेलिंस्की का खामोशी से भरा काउंटर अटेक वाला प्लान पूरी तरह तैयार है जेलिंस्की ने बहुत जोर देकर कहा है इस बार हमला ऐसे चुपचाब तरीके से किया जाए कि रूस की फौच की छूले हिल जाए फिर बख्मूत भी आजाद हो, लुहांस्क भी आजाद हो, टोनेस्क भी छुडा लिया जाए और मारियो पूल से भी रूस का कबजा हटा दिया जाए जेलिंस्की इस मौके को युक्रेन युद्ध का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट बनाना चाहते हैं लेकिन ऐसा कैसे होगा, रूस इस युद्ध में बहुत आगे बढ़ चुका है युक्रेन का पूरी वी हिस्सा करीब करीब पूरी तरह रूस के खबजे में है और जेलिंस्की के पास इतनी ताकत नहीं कि वो वहाँ पुतिन की जड़ों को हिला सके लेकिन जेलिंस्की का होसला सात्वे आस्मान पर है और इस बार उनका इरादा मौस्को को पूरी तरह हिला देने का है पुतिन के खौफ को मिट्टी में मिला देने का इरादा तो जेलिंस्की 24 घंटे रखते रहते है काउंटर अटेक के लिए जेलिंस्की ने तारी देने ही की है बस बता दिया है कि पुतिन की फौज पर जवाबी हमला बहुत ही खामोशी से होगा ऐसा हमला जिसका ऐलान जेलिंस्की नहीं बलकि यूकरेन की फौज के धमाके करेंगे जेलिंस्की का आत्मिश्वास इसकदर बहुत बुलंदी पर और इसकी कई वज़े हैं सवाल है कि क्या पुतिन इसके बारे में जानते हैं क्या पुतिन की फौज जेलिंस्की के काउंटर अटैक को रोख पाएगी क्या जेलिंस्की खेरसान वाली काम्याबी दोहरा पाएंगे और अगर ऐसा हुआ तो क्या पुतिन बखमूत के साथ मारियोपूल और मेलिटोपूल जैसे जीते हुए शहरों को खो देंगे पुतिन के पास जवाब अगर है तो इसके बारे में वो अभी नहीं बताएंगे कि चुनोती के तोर पर उक्रेइन की पोज बहुत ज्यादा अक्टिव हो गई है आप जैलिंस्की के डिप्टी डिफेंस मिनिस्टर हैना की बात को समझी है आप को जैलिंस्की के एरादे पता चल जाएंगे Наша позиція дуже проста, ми не воюємо на території інших держав, у нас немає ніяких претензій територіальних і амбіцій щодо інших держав У нас є міжнародно визнані кордони нашої держави, частина з наших територій тимчасово окупована, наша задача їх повернути і от на цій території ми застосовуємо безумовно जैलिंस्की अभी दो दिशाओं में हमला करना चाहते है, वो पूर में रूज की वाज पर बड़ा अटाक करने की तैयारी कर रहे है वो दक्षन में भी बनाये गए रूज के फौजी अट्डों को तभा करने की तैयारी कर रहे है लहाजा उनके टार्गेट पर पूर्ब और दक्षन दिशा है जैलिंस्की अपने वीडियो में F-16 लड़ा को विमान भी दिखा है ये वो फाइटर जेट है जो उनको देने का वादा तो किया गया है उनके पाइलिट्स को ट्रेनिंग भी दी जा रही है लेकिन ये विमान उनको मिलेंगे या नहीं इस पर सस्पेंस बरकरार है हाला कि पुतिन को डराने वाले वीडियो में F-16 का होना ये बताता है कि बाइडन और जैलिंस्की के बीच इस फाइटर जेट को लेकर पैसला फाइनल हो चुका है जैलिंस्की को फाइटर देर से ही सही लेकिन जरूर मिलेगा पहले ऐसा नहीं था क्योंकि 3 मई को क्रेमलिन पर ड्रोन अटैक के बाद जैलिंस्की को लेकर अमेरिका का भरोसा काफी कम हुआ लेकिन जैलिंस्की जब जापान में G7 बैठक के दोरान जो बाइटन से मिले और साथ में यॉरप ने भी जिद की तो बाइटन पिघल गए बाइटन ने जैलिंस्की से कहा कि कसम खाओ कि रूस पर अटैक नहीं करोगे जैलिंस्की इस बात के लिए राजी हुए और अब युक्रेन के लिए F-16 का रास्ता खुल गया जैलिंस्की बहुत खुश है क्योंकि रूस के हवाई हमलों ने इस वक्त युक्रेन की कमर तोड़ कर रख दी है कोई दिन ऐसा नहीं होता जब युक्रेन पर हवाई हमला ना हो आस्मान से कोई बम न गिराया जाए रूस के फाइटर जेट युक्रेन के आस्मान में घुल्लम खुला तबाही मचा रहे है और इसी वज़ा से जेलन्सकी लगातार खुद को बेबस महसूस करते रहे और उनकी मांग एफ-16 जैसे खतरनाक पाइटर जेट पर कायम रही लेकिन पुतिन और बाइडन कैम के बीच हुई बातचीत में खतरा बता दिया गया है कि एफ-16 की वज़ा से विश्वत की नौबत आ सकती है एफ-16 आया तो जाहिर है ये काउंटर अटैक में सबसे बड़ी फूमिकादा करेगा जेलन्सकी का काउंटर अटैक जब विश्वू होगा तो लंबा चलेगा तब अतियार गुदाम लगातार भरे रहने चाहिए विमानों के साथ सैनिकों की कमी नहीं होनी चाहिए तक अमेरिका ने युक्रेण को पांच बिलियन डॉलर यानी खरीब 40,000 करोड की मदद दे दी है 2022 में अमेरिका ने युक्रेण को 50,000 करोड की मदद दी थी कुल मिलाकर अमेरिका की फंडिंग से जेलन्सकी पर इस वक्त डॉलर की बारिश हो रही है और दौलत की ये बरसाथ पूरी दुनिया देख रही है पैसों की बारिश और हत्यारों की बारिश जेलन्सकी का होसला बुलंद है यही वज़ाए कि जेलन्सकी इस वक्त मॉस्को पर ड्रोन से हमले कर रहे है जेलन्सकी ने बखमूत का मोर्चा भी समाला हुआ है और अब आए दिन नए नए ट्रेलर रिलीस करके वो पुतिन के साथ वीडियो वीडियो वाला माइंड गेम भी खेल रहे है इससे पहले जेलन्सकी ने माई के आकर में भी एक ट्रेलर रिलीस किया था इसमें भी बहुत जोश दिखा जेलन्सकी की फौज ने इस वीडियो में भी रूस को खत्म करने की खाई इस एक मिनट के वीडियो में जेलन्सकी ने अमेरिका से मिली M777 तोप से लेकर हाई मार्स के रॉकेट हमले दिखाए जेलिंस्की ने बहुत ही घातक माने जाने वाले स्नाइपर अटैक से लेकर जर्मनी से मिले बहुत ही खास लेपर्ट टैंक की बंबारी भी दिखाई इस वीडियो में जेलिंस्की का कमांडर तो हुबहु कादिरफ की तरह नज़र आया सवाल उठा कि क्या ये जेलिंस्की का कादिरफ है इस कमांडर का नाम इसकी पहचान सब कुछ गुपत रखा गया है जेलिंस्की का ये कमांडर हत्यारों की ताकत दिखा कर युकरेन के नौजवानों को बता रहा है कि देश की फौज को उनकी जरूरत क्यूं है Зеленські का ये कमандर कैसे जोज दिला रहा है, बहुत खोर से देखिए. देखें इस कमандर की बातों को कैसे युकरेन के सैनिक दोहरा रहे हैं, इस कमандर में ऐसा क्या जादू है, कि युकरेन के फौजी अपनी जान की बाजी लगाने के लिए तयार है, ये वो सवाल है जो इस कमандर की तुलना पुतिन के कादिरफ से कर रहे हैं. युकरेन की फौज का ये कमандर बता रहा है कि कैसे रूसकी सेना ने उनके देश पर कितना जुल्म किया है, बुचा से लेकर मारियोपूल और बखमूत के हमलों की याद दिलाए जा रही है, और फिर बहुत जोश के साथ बदला लेने का एरादा, ये जेलंस्की का नया माइ рад treballतiden वे लेकर से था основе का वे लोना इक है वहा स्रूपल कार दोनीर याद से बीस थे ज स्काश देज की के वियु का ले इser squirrel's बिल्द की लेस बीण qualche का जाम Над次 स्वा पर बेस wise जे जाच, जlul, пл रहां है अनल, क been ज प्री उनल, क Irish Groundない, ओiven है प्री पर देखे जाए निया वीडियो जारी करने की नौबत कियों आ रही है इसे जेलिन्सकी की नई ताकत समझा जाए या पिर जेलिन्सकी की बहुत बड़ी कमजोरी तोकि पुतिन तो वीडियो रिलीज करने में नहीं बलकि हमला करने में यकीन रखते हैं और वो वार्णिंग तो बिल्कुल नहीं देते हैं